यदि आपने समय से ग्यों लगाई है तो उस समय आपकी फसल लवगग दो से धाई मेने की होगी होगी और उसमें इस समय जो भी खरपतवार आ रहे हैं उनको जो है आप किसी भी खरपतवार नासी के इस्तेमाल नहीं करें बलकि उसको जो एक फुर्पी अत्वा हमारा जो हैं ज़ड़하게 और इस समय यह भी ध्यान रखने की जरूरत है कि पानी देने की परती है क्योंकि यहों के लिए अच्कि पैदावर के लिए 4-6 सिचाई्ट परती है जहां पर बारी सोगी अच्छी बात है जहां पर बारिश नहीं हुए पर आप जो हमको पानी देनी की जड़ических पानी जैसा कि आप जानते हैं। 6 सिचाईयों की जरूद परती है। जैसे गहूं का मामा है, गुली रिंडा है और या जनली जाही है। यह सक्रीपत्ति वाले हर पत्वार हैं। और इसके साथ शाथ चोड़ीपत्ति वाले हर पत्वार हैं, जैसे हमारा बत्वा है, खर्बत्वा है, चत्री मत्री है, सेंजी है, प्याजी है, ये काफी नुक्सान करते हैं, क्योंकि ये भी यदि हमारी फसल अच्छी नहीं है तो जादे ग्रो करते हैं, और यदि हमारी फसल अच्छी है तो कम ग्रो करते हैं, तो इनको नियंदरन करने के लिए आप यांत्रिक विदी द्वारा भी कर सकते हैं अर्थात खुर्पी या कसोला चलाकर या आयनो चलाकर यदि आप किसी काणवर जो है लेवर की कमी है तो खर्पतवार नासी का इस्तेमाल करके भी खर्पतवारों का नियंदरन कर सकते हैं तो उसके लिए आप सल्फा सल्फिरोन की 25 ग्राम दावा लें और उसको जो है पांसो जशेसलिटर पानी में गोल बना के उसका छड़काव करें इसके साथ जो है चोड़ी पत्ती वाले खर्पतवारों के लिए मैट सल्फिरोन मेथाईल उसकी चार ग्राम मात्रा या तूफोडी सोडियम साल्फ आता है उसकी जो पांसो ग्राम मात्रा को पांसो जशेसलिटर पानी में गोल बना के हमको जो है 25 और 40 दिन के बीज में इसके इस्पे करना चाहिए इसके साथ हमको यह भी ध्यान रखना है जो बची नाइटोजन की मात्रा है उसको जो है पहला पानी देने के बाद में अवश्य लगाएं और जिदी कंडिशन में आता है और खरपतवार नियंद्रन के बाद में लगाएं ताकि खरपतवार नाइटोजन का इस्तेमाल न कर चाहिए बलकि हमारी फैसली इस्तेमाल करें जिनकी कमी के लक्षन ग्यों के अंदर आ जाते हैं जो पौदों की व्रद्धी वो रुक जाती है और उसके साथ साथ पत्तियों पर नसे होती है तो उनके जो नसों के बीच में जो सफेद धारियां बन जाती है इसके लिए यह मैं बताना चाहूंगा जो गाई क्लोग्राम साम को 10 लीटर पानी में भीगो दें और शिवा निथार के उसको छानने के बाद में पानी जो है उसको जिन सलफेट को पाच किलोग्राम को जो निथारा हुआ पानी है उसको जो है 500-600 लीटर पानी में गोल बना के उसका चिड़काव करें